पेपसी, मुझे तुमसे प्यार है दोस्त के साथ लच हमेशा से ही अच्छा विचार है आप स्नाक्स खाते हुए, कुछ बढ़िया गपपे भी लड़ा सकते है लेकिन कुछ जादा ही मगर ना हो जाए उपस, तुमने अपना साण्विच गिरा दिया तो अब क्या करें, क्या तुम थ्री सेकंड रूल जानती हो, इसे अभी उठाओ एक, दो, तीन, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे वैसे रूल क्या है, यह आसाल है अगर आप जल्दी से उठा लेंगे, तो आप खा सकते हैं अगर आप सांविच पर हूप मारेंगे, तो यह डिसिंफेक्शन की तरह है क्या आप भी यह करते हैं? हमें कमेंट्स में बताए आस्ट फूर्ट से हत्मन नहीं है लेकिन अगर आपको वो चाहिए, तो आपको खा लेना चाहिए फ्रेंच फ्राइस और सांविच, स्वादिश्ट और सॉस फ्राइस के लिए एकदम सही है काश में थोड़ी देर इसका मज़ा और ले पाती जिसने भी इसका अविश्कार किया, वो जीनियस होगा वो, तुम्हारा खाना कहा है मैं सिर्फ एक सिकंड के लिए नीचे जुकी इतनी तेस्ट, ये तो नास कर के तरह है क्या, इसमें कोकी एक भी सिप नहीं बची ये अजीब है, वैसे हमें घर चलना चाहिए वो बेकुल अपना वक्त जाया नहीं करना चाहती और इस लड़के के हिसाब से स्वादिश खाना ही इंसान के जीवन की जीत है ये डिश जात हुई है शांदार, स्वादिश ये बुरा है कि हर अची चीज़ को खतम होना होता है अह, मैंने इतने समय से खाने का इतना मजा नहीं लिया क्या मैं आपकी प्लेट ले सकता हूँ नहीं, आपको क्या हुआ अवे बेस में कुछ सौस बची है इस तरह के इंसान हर चीज़ को अंतक खाते है मेरी तरफ से शेफ की तारीफ करना कुछ लड़कियों के लिए उनका मेकप एक बिजनस लंच से ज़ादा इंपोर्टेंट होता है अपने लिप्स्टिक को बिना खराब की लंच करना आसान काम नहीं सबसे जरूरी चीज़ ये ना भूला कि आपने मेकप क्या है साफधानी से बाइट ले खाने को अपने होटों से बिना खोए अपना मूँ जादा खोलो जो भी हो अपने लिप्स्टिक का ध्यान रखें वैसे ग्लास इसके साथ काफी परिशानी है हाँ आपको बोतल सही बीना होगा लेकिन सुन्दरता दर्ट तो देती है है ना क्या आपको मीठा पसंद है हाँ सबको मीठा पसंद है इन स्वाद इस्टिक लियर्स के बारे में क्या खयाल है पक्का आप ये चाहते हैं कि काश आप ये खा सकते एक स्लाइस काटी उस सॉफ्ट प्रीम को देखो कितना खूपसूरत है ना अम क्या हम इसे काटेंगे क्यों ये क्या है इस तरह कौन पेस्ट्रीस खाता है अच्छे से स्वाद का मजा लिने के लिए एक लिए इसको पुरी तरह से अपने मुँ में बढ़ना चाहिए और इची तरह चबाना चाहिए तुम्हारा मूँ तो बहुत बड़ा है क्या तुम इसे ट्राइ करना चाहोगी फिर कभी शायद ये रहे डोनट देखो बाम हो गया तुमने एक ऐसे किया ये मेठी चीज़ों के जिन्दगी मेरे लिए नहीं है कई बार हैसा भी होता है जब आपके पास किसे भी चीज़ के लिए वक्त नहीं होता ये बल्नस है बेबी खाना खाने के लिए कोई वक्त नहीं जब काम आपका सारा खाली समय ले ले लेता है तो आपको लाप टॉप के सामने बैठ कर लन्च करना पड़ता है कि पूरा आइडिया नहीं है लेकिन इसके कुछ साइड इफेक्ट्स भी है अब ये समय है काम का और लॉंच का अपना लाप टॉप बंद करो और सांड विद्खाओ सलादिक बहुत अच्छा अविश्कार है आप ऐसी चीज़ों को मिक्स करते हैं जो साथ में मिलने वाली बिल्कुल नहीं लगती लेकिन उनका नतीज़ा बहुत बढ़िया होता है ये कितना स्वाधिश्ट है कितनी पुरी बात है कि मेरी दोस्ते से बढ़ावा नहीं देती य क्या कर रही है इंग्रीडियन्स को रू में लगा रही है ये क्या है टेट्रेस एक के बाद एक इसे परफेक्ट बनाने के लिए फेटा चीज, खेरे, टमाटर, ओलिव्स जिसे पिचर में हो परफेक्शनिस्ट होना मुश्किल है लेकिन ये खुब सुरत है और ये कुछ जादा ही अच्छा लग रहा है हाँ लेकिन अब ये सलात नहीं रहा तुमें फिर सर्फ सब्जियों का प्लाटर ओडर करना मिलिए एक और अलग तरेके के इंसान से दर रिवीवर ये बुरी जगा नहीं है ये साफ सुत्री जगा लग रही है क्या आप ओडर करने के लिए तैयार है हाँ एक पानी का ग्लास और शेफ की स्पेशल डश और जल्दी प्लीज मैं अपनी गलफ्स पहनती हूँ और ये र रहा खाना चलू जाँच पर ताल शुरू करें छीक है हमारी पास क्या आया ग्लास साफ है और पानी भी साफ है ये अच्छी शुरुआत है पीजा बहुत स्वादश लग रहा है लेकिन ये क्या है एक बाल ये कितना कंदा है ये अपने ग्राहकों को टॉर्चर कर रहे है मैं यहाँ कभी वापस नहीं आओंगी अपनी साइट पर बुरे रिव्यू के उमीद रखना और ये ग्राहक तो हर वेटर के बुरे सप्टे के तरह है ये दयालू खुश रहने वाली और प्यारी है लेकिन लुक्स दोखा दे सकती है वो सूप और जूस ओर्डर करती है ओ नहीं मश्रूम के साथ मुझे मश्रूम से नफरत है मेरे आगे से ले जाओ इसे मैं यह नहीं खा रही छीक है नमबर दो ट्राइ करें वेजिटेबल रिसॉटो चावल अच्छे हो सकते हैं लेकिन जमी हुई सब्जिया क्या यह रेश्टों के लिए सही है ले जाओ पता गुबी के सलात को खराब करना मुश्किल है लेकिन आपने यह बर्बाद कर दिया यह सजावट क्यों पाश ले और गुलर क्यों नहीं वैसे कम से कम यह जूस तो खुद नहीं बनाते यह भी कुछ खास नहीं है कुछ लोग ऐसा परताब करते हैं जैसे उन्हें हर काम करने के जल्दी है वो बगर भी खाना चाहते हैं और गफ़े भी लड़ाना चाहते हैं और यह एक साथ नहीं कर सकते अपने पूरे भरे हुई मूँ के साथ हे खाते वक्त अपना मूँ बन करो ओ यह बहुत जीब लग क्यों ना ले और फिर बात ही कर सकते हैं नहीं चीक है कारो फिर इनके पास बहुत अच्छे आपिटाइजर्स हैं ओ कूल इन्होने इसमें मिश डाली है मुझे दीखा बहुत पसंद है मुझे लगता ही और डाला जाए तो मैंने लगता कि अब यह बहुत ज़्यादा दीखा है नहीं चीक है उसे कुछ और काली मिर्च चाहिए या असली मिर्च है वैसे यह आक्रिबाइट बहुत ज़्यादा दीखी थी बस मुझे पानी सही समय पर पीना होगा तुमसे ट्राइज क्यों नहीं करती यह बस थोड़ा ही दीखा है अरे नहीं शुक्रिया मैं ठीक हूँ अपने किसी ऐसे दोस्त के साथ क्याफे जाना जो डाइट पर हो मजीदार है अपने खाने के साथ खेलना बंद करो तुम खा क्यों नहीं रही जवाब जाहिर है वो क्या व्रीजना आप रही है स्केल्स लाओ तो मेरी लंच में आदाओ सब्सिया होनी चाहिए ना जादा ना कम वाह तुम्में तो बहुत अच्छा स्टामेना है अपनी शक्सियत का ख्याल रखना आसान नहीं लेकिन आप खोशिश कर सकते हैं उधारिंट के लिए अगर आप बोरिंग फोग छोड़ दे और चौप सेक्स इस्तमाल करें तो क्या हो गया अगर आपके आलू सूशी की तरह नहीं दिखते जब बात मटर की हो तो चौप सेक्स इस्तमाल करना आसान काम नहीं लेकिन कम से कम आप अच्छे मोटर स्कल्स बना सकते हैं और अपने धीर एजड़क्ने की शक्ति को भी ट्रेम कर सकते हैं लेकिन ये फ़लो के लिए परफेक्ट है तो मैं अपने डिज़ट के साथ क्या कर एक बुफे पाटी मेरी खयाल से किसी को भी नहीं पता कि कुल कितने महमान है इसका मतलब तो अगर आप बिना बुलाया आएंगे तो कोई ध्यान नहीं देगा ये सब मुफ की खाने को तो देखो क्या नपैस ये नाश्ते के लिए बहुत बढ़िया है अपना डिबा है दो ड्रिंक्स में अपने लिए और अपनी काल पनिक दोस्त के लिए एक पी ले और दूसरा अपनी बोटल में डाल ले ग्रूप में घुल मिल जाना सबसे जरूरी चीज है वैसे ये बहुत बढ़िया पाटी है लेकिन मुझे जाना होगा मेरी दोस्त खाने को लेकर जनूनी है मैं पूरे दिन से लंच का इंतजार कर रही थी और ये रही वज़ा हे मेरी भगवान ये कटले कटलरियार्ट का काम है ये एक मास्टरपीस है एक जीनियस का क्रियेशन चलो शान्त हो जाओ ये तो बस आफिस का फिटेरिया का खाना है मुझे लगता है तुम भर्रियार्ट कर रही हो और डिजर्ट क्या इस तरह का स्वाधिश्ट डिजर्ट बनाना कानूनी भी है बेहत्थ स्वाधिश्ट मैं बहुत खुश हूँ खाने की जन्नत क्या आपको हमारे नए खाने की वीडियोस पसंद आए अब खाते हुए कैसा व्यावार करते हैं हमें कमेंट्स में बताए और इस वीडियो को लाइक करें चानल को सब्सक्राइब करें बेल को दबाए ताकि आप ग्रूम ग्रूम पर मज़ों केस केचस मिस्त ना करें